हैंड पे घिनोले टाइप की कीड़े लगे हैं तो देखिए हमारा चाकू बहुत ही घिनोले टाइप की कीड़े को काट कर रिमू किया है आगे दूसरा चाकू और देखिए आगे वाले कीड़े को बहुत ही से तरीकी से रिमू कर चुका है बुरी तरह और ये ट्राइप अपोबिया वाले कीड़े भी निकल चुके हैं एक ही बार में और देखिए चीटी के पुरी ही घवत लग गए थे पुरी हैंड पे इसको भी रिमू की हम लोगों ने और देखिए ट्राइफोफोबिया वाले कीड़े देखिए सेब तरीके से रिमू हुए और सब तरीके से और ये फंगल वाले कीड़े थे जो कि ये भी सेब तरीके से रिमू हो चुके हैं पूरी तरह और ये होल वाले ट्राइफोफोबिया थे जो कि ये भी सेब तरीके से कट के निकल गए पूरे के पूरे और देखिए हमारा गॉल्डर वाले चाकू बहुत ही सेब तरीके से जीडियों को काट के निकाला और देखिए ये भी ट्राइफोफोबिया वाले कीड़े है जो कि ये भी सेब तरीके से रिमू हो चुके है और देखिए ब्लैक वाले कीड़े भी निकल चुके है एक ही बार में वारा पत्रोफोबिया चाकू काट के निकाला और ये चोटे चोटे थे ट्राइफोबिया वाले कीड़े ये भी निकल चुके है रिमू हुए और ये भी ट्राइफोबिया वाले कीड़े सेब तरीके से कट के रिमू हुए और देखिए हम लोग दवा लगा देते हैं इसके पूरे हैंड पे तो देखिए दवाई लग चुकी है बहुत ही सेब तरीके से और आगे हमारा कॉटन गोल्ड रोई और हम लोग अब टाइमर चला देंगे तो देखिए हमारा टाइमर चल रहा है और फानले आप लोग देख सकते हैं पूरे हैंड का हम लोगों ने सेप्ट और डीप क्लीन के साथ ट्रीटमेंड एनिमेशन कर दिया है फिर बहुत ही ज्यादा कीड़े लग गए हैं तो देखिए हम लोग्यों ने आख हम वाले कीड़्े को निकाल दिया काट के एक ही बार में आगी हमरा चिंटीं और यह ढ़्या की यह झिकर और देखिए बहुत ही सेफ तरीके से निकाल को पगरा और यह दूसरे वाले XPS के से निकाल चुका है अब अब यह तीसर वाले कीड़े को पगड़ा और इसको बाइखिए सेव तरीके से फेक चुका है बहुती ओस्म और यह देखिए हैंड वाले चाकू बहुती ऊसम तरीके से कुछ कीड़े को किए और ये कछ ट्राइफ वब्म वाले वाले केड़े थे यो कि ये भी कट की निकल चुके हैं एक ही भी बार में और यह कुछ देखिए ट्राइफ वोबिया वाले ये भी ब्लैक वाले कीडे थे जो कि ये भी कट चुके और ये कुछ घिनोरे डाइब की कीडे हैं जो कि यह भी तरीके से इकल को अभी हम लोग मस्तिस्क वाले कीडे को रिकालेंगे तो देखिए मस्टिस्क वाले कीड़े एक ही बार में कटके निकल चुके हैं और यह ट्राइब ओपोविया वाले कीड़े है जो कि यह भी से पत्रीके से कटके निकले और यह कुछ कीड़े थे जो की ख़दा नाख होते हैं हैंड पर लगने की वज़े से तो देखिए हम लोग पूरा का पूरा डीप क्लिंग करेंगे इसके पूरे ही हैंड का आगे हमारा बड़ा वाला चाकू और देखिए इस वाले ट्राइफ और वोबिया को इसको भी निकाल दिया है पूरा काटके एक ही बार में रिबू किया और यह देखिए फिंगर्स वाले कीड़ों को भी बहुती सेप तरीके से काटके निकाल चुका है आगे हमारा दवा तो देखिए होल हो गए थे इसके पूरे ही हैंड पे और देखिए हमारा दवा भी लगा के चला गया आगे हमारा कॉटन बूल्डी अब हम लोग इस पर टाइमर चलाएंगे जो कि देखें कि यह ठीक सरीके से फिनिस हुआ गी नहीं तो देखिए टाइम हो गिया और ये भी फिंगर्स वाले कीड़े थे जो कि ये भी रेमो हो चुके हैं एक यवार में और ये जख्म वाले कीड़े भी रेमो हुए बहुत ही से तरीके से और ये गिनोरे टाइब कीड़े भी रेमो हुए बहुत ही सेब तरीके से और ये भी कुछ गिनोरे टाइब कीड़े थे जो कि ये भी रेमो हो चुके हैं से तरीके से तो दीके फिंगर्स पे लगे थे बहुत ही पिंपल्स उसको हम लोग ने निकाला कटके और अभी ये हैंड पर लग चुके हैं कीड़े जो कि हम लोग रेमो कर देंगे पूरे के पूरे कीड़े को तो फाइनली देखी बहुत सारे कीड़े को हम लोग ने रेमो किया और ये भी कुछ कीड़े थे जो कि ये भी रेमो हो चुके हैं और ये बीन्स वाले कीड़े को भी हम लोग ने रेमो किया और देखिए हैंड पर बाव सारे कीड़े थे वो भी रेमो हुए और ये रेट वाले की नोड़े टाइप की कीड़े थे ये भी रेमो हो चुके हैं तो देखिए काफी हद तक हम लोग ने ट्रीट्मेंट कर दिया है भी थोड़े बहुत कीड़े बच्चे हैं और ये होल वाले भी कीड़े रेमो हो चुके हैं तो आगे हमारा दवा तो देखिए दवाई बहुत ही सेफ तरीके से लग चुकी है पूरी की पूरी और आगे हमारा कॉटर मूल रोई तो टाइमर हम लोग चल दे देते हैं तो फाइल टाइमर चल चुका है अभी देखिए त्री जीरो तो देखिए फाइल देख सकते हो हैंड पे बहुत ज्यादा कीड़े लगे हैं तो देखिए हम लोग चिम्टी के माधिन से रिमोव कर रहे हैं ये बलैक वाले कीड़े हैं जो की बहुत ही ज्यादा खाता नाख होते हैं पूरे हेंड में लग गए हैं और देखें हैं लोग चिम्टी से पकड़ें और रिमुव कर सक経izard है बहुत ही से तरिके से हैं और यह हमारे चिम्टी का काम खतं हो चुका बड़ा वाला चाक हुआ है और यह बड़े वाले गवाद वाले कीडे को एक यह बार तरिके लग गये ते जो कि हम लोगों ने इसको भी रिबू कर दिये हैं बहुत ही सेप तरीके से और ये भी कुछ-कुछ कीडे गिरावने टाइप के थे जो कि हम लोगों ने रिबू कर दिया है हैंड वाला चाकू मारा आया और देखिए बहुत ही औसम तरीके से रिम्बू कर चुका है काट की पूरा निकाल दिया है और ये काटेदार वाले कीडे थे जो कि हाथ में लग गये थे उसको भी हम लोगों ने रिम्यू कर दिया है ये भी कुछ केड़े बहुत ही जादा घिनरे डाइब के थे जो कि हम लोगों ने रिम्यू कर दिया है चाकू के मादम से अब देखें हमारा हैंड वाला चाकू ट्राइफ पोविया वाले कीड़े को निकाल दिया है और ये हमारा क्रोम वाला चाकू बहुत ही से तरीके से काट के निकाला कुछ कीड़े को और ये जुरासिक वाले कीड़े थे जो कि ये भी निकल सुके हैं आगे हमारा पत्रावाला चाकू ये भी होल वाले कीड़े को एक ही पार में काट के निकाल चुका है अगर ये हाथ पे लगी गिनर डाइब के कीड़े इसको भी निकाल चुका है बहुत ही सेप और आसम तरीके से और हमारा बेल्चा था जो कि ब्लैक वाले कीड़े को काट की रिमूव गिया और देखिए ये फंकल थे जो कि रिमूव हो सके हैं हम लोग दबा लगा देते हैं इसके पूरे ही हैंड पे तो देखिए दवाई लग चुकी है बहुत ही सेप तरीके से हम लोगों ने दवा भी लागा दिया है तो हमारा कॉटन रूर्ड रूई आएगा और देखिए टाइमर भी चलने लगा है तो टाइमर चलने के बाद देखते हैं हमारा फाइनल रिजल्ट क्या निकलता है हैंड का ट्रीट् को हम लोग कैसे निकाल रहे हैं देखिए हमारे चाकू के माधन से हम लोग बहुत ही सेव तरीके से काटके निकाले कुछ कीडे को और ये फिंगर्स वाले कीड़े को भी हम लोग ने सेफ तरीके से काटके निकाल दिया पूरा का पूरा आगे हमारा दूसरा वला चागू और ये छोटे छोटे बिंगर्स वाले कीड़े थे जो कि ये भी निकल चुके हैं बहुत ही आवसम उल्डुक तरीके से और देखिए भी मैंगोर्स वाले कीड़े थे जो कि ये भी निकल चुके हैं अगे हमारा हैंड़ वाला सागू और ये बहुत ही जातक गिनवर्स टाइप का दिक रहा था कीड़ा जो कि इसको भी हम लोगों निकाल दिया है से तरीके से और ये भी देखिए गिनवर्स टाइप का कीड़ा था जो कि ये भी निकल चुका है बहुत ही आवसम तरीके से और ये पुरा कपुरा मैंगोर्स से भरा गुआ था इसका है इसको भी हम लोगों निकाल दिया है गोल्डेन वाद चाकू आया हमारा और ये ट्राइपोफोबिया वाले कीड़े को एक ही बाल में काट की निकाल दिया है भी कुछ गिनवर्स टाइप की कीड़े हैं अब ये कुछ केड़े बचे हैं और ये दिखेंगे अभी से तरीके से हम लोग ने निकाल दिया है और ये दिखी हमारा दवा लग चुका है और दूसरी जग भी हम लोग ने दवर्ड लगा दिया है बहुत ही ऑसम तरीके से और आगे हमारा कॉटन वूल रूई तो कि टाइमर चलने के बाद देखते हैं हमारा फाइनल रिजल्ट हमारा क्या निकलता है लगे हैं बहुत ही तगड़े वाले कीड़े और देखें हम च सेप तरीके से रिमूव करेंगे और इसके हैंड का ट्रीट्मेंट करेंगे तो देखिए हमारा चाकू बहुत ही सेप तरीके से काट अप बहुत सारे वायरस को आगे हमारा दूसरा चाकू और यह हमारा गिनासा वाला चाकू बहुत ही और सम तरीके से काट के चला गया कुछ कीड़े को और यह हमारा चाकू बहुत ही धार वाला चाकू था जो कि यह भी बहुत ही सेप तरीके से ट्रेट्मेंट किया और ये कुछ ट्राइफोफोबिया वाले वायरस थे और देखिए इसका हाथ बहुत ही जादे घिनाओने दिख रहा है तो देखिए हैंड वाले चाकू ने हमारा बहुत ही सेप तरीके से रिमूट किया कुछ कीड़े को और ये भी कुछ गिनाओने डाइफ की कीड़े को निकाल दिया है बहुत ही ओसम तरीके से और ये भी गिनाओने डाइफ का कीड़ा ये भी रिमूट हो सुका है और आगे है गोल्डन वाले चाकू हमारा और ये बहुत ही सुलली सुलली से काट के चला गया बहुत ही ओसम तरीके से और ये गिनाओने डाइफ की कीड़े थे ये भी बिल बिलाते हुए निकल चुके हैं पूरे के पूरे अब ये लास्ट वाला कीड़ा बचा हुआ था तो ये भी सेब तरीके से रिमूट हो चुका है बहुत ही ऑसम तरीके से हम लोग ने दवाई डाल देते हैं तो देखिए यह जगे दवाई पढ़ चुकी है और दूसरे जगह भी दवाई पढ़ चुकी है बहुत ही ओसम और लुक तरीके से आगे हमारा कॉटन वूल रूई तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद देखते हैं फाइनल रिजल्ट हमारा क्या निकलता है आज हम करेंगे हैंड का ट्रीटमेंट तो देखिए हम चाकू की माद इसे बहुत ही सिफ तरीके से कुछ कीड़े को काट दिये हम लोग और अभी यह आख वाले कीड़े थे जो कि यह भी रिमूव हो चुके हैं आगे हमारा चिम्टी तो देखे बहुती से तरीके से कीड़े को रिमूग कर रहा है हमारे चिम्टी और इस वाले कीड़े को भी रिमूग किया और ये लास्ट वाला कीड़ा ये भी गिर चुका है बहुती ओसमर से तरीके से हमारे ट्रीट्मेंट हो चुका है और ये बड़ा वाला बहुत ही चादा कीड़ा था वो भी रिमू हुआ है अभी कुछ मैंगोर्स है तो देखे चाको के माजन से ये भी रिमू हुए बहुत इसे तरीके से आगे हमारा दूसरा पतला चाको और ये गिन्हों ने टाइप कीड़े को काट की गिरा दिया पूुरा है हमाई है मैं दूसरा को और ये पे देंगा मैं तो अबी किहन कीड़े थे वह भी किर चुक्या है आग्या रितिल वाल चाको को मारा कstar देंगा अफंगल वाले किड़े को और देखे फंगल वाले कीड़े को बहुत इससे तरीके से निकाल दिया एक ही बार में आ गया दूसरा चाकु अमारा और यह किनोरे टाइप की कीड़े थे जो कि किस्विवादी कीड़े थे वह भी दिबू हुए तो देखिए हम लोग बहुत ही जादा ट्रेटमेंट कर सुके हैं भी थोड़े बहुत कीड़े बचे हुए है तो देखिए हम लोग बहुत ही जादा ट्रेटमेंट कर रहे हैं अभी कुछ कीड़े और बचे है और अभी यह बहुत ही खतरनाक वाला कीड़ा बच गया है इसको हम इस्प्रे से साब करेंगे तो यह जगए इस्प्रे का दवा मार दी हम लोग और दूसरे जगए भी दवाई पढ़ चुकी है अब हम लोग इसको कॉटन वूल्ट रोई से साफ करेंगे बहुत ही से तरीके से सब्सक्राइं करेंगे दूसरा कीड़ा पकड़ गया और इसको बिदिखे सेब तरीक से हम लोगों नहीं रिमूग कर दिया है और यह लाश्ट वाला कीडा और ये बिदिखे सेब तरीक से रिमूग हो चुका यह हमरे के चमटी का काम ख़तम हो चुका है। आगे हमरे चाकू और यह दिकी बड़ा वाला कीड़ा था वो भी रिमू हो चुका है होल वाला था आगे हम आप दूसरा चागू और यह जाली वाले कीड़े थे यह भी रिमू हो चुके हैं बहुत ही आसन तरीके से और है डावला चागू आया पूरे के पूरे जलीदार वाले कीड़े थे वो भी रिमो हो चुके हैं अब वाले चाकू ने काठा से तरीके से और ये भी बहुत सारे कीड़े थे वो भी रिमो हुए एक ही बार में आगया दूसरा चाकू और ये वाले कुछ कीड़े थे वो भी रिमो हुए एक ही बार में और देर देरे हर एक वायरस को हम लोग निकालेंगे और इसका ट्रीट्मेंट करेंगे अब ये काटिदार वाले कीड़े थे ये भी रिमो हो चुके हैं बहुत ही सिफ तरीके से आगया दूसरा चाकू हमारा और इसको भी दिखे बहुत ही सिफ तरीके से हम लोगों ने काटा बहुत ही आवसम तरीके से और ये कुछ फंगल वाले कीड़े थे वो भी रिमो हुए एक ही बार में और आगया हमारा दूसरा चाकू ये आख वाले कीड़े को काटा बहुत ही सिफ तरीके से और आगया हमारा प्रेड़ वाला चाकू और देखे बहुत ही सिफ तरीके से सिफ तरीके से कार दिया पूरे के पूरे वारस को अब हम लोग इस पर इस पर ये का दवा डालेंगे तो देखिए एक जगह दवाई पढ़ चुकी है और दूसरी जगह पर दिखिए दवा पढ़ चुकी है बहुत ही आसम तरीके से अब हमारा आगया कॉटन वूल रूई को इसादमी के पूरे ही हैंड पे लग चुके हैं कीड़ और पूरे हैंड को हम लोग ट्रीट्मंट करेंगे और ये काफी जाद गिनरेटाइब भी कीड़े लग चुके हैं इसके पूरे हैंड पे हम लोग पूरा का पूरा क्लीन करेंगे और ये देखे बलैक वाले कीड़े लग चुके हैं इसको भी रिमूव किये हम लोगों ने बहुत ही सेफ तरीके से और ये देखिए कुछ मूव वाले कीड़े हैं ये भी रिमूव हो चुके हैं और ये हमारा चला भी क्या आगे हमारा दूसरा चापू और ये देखे बहुत ये औसम टरीके से हम लोगों ने इसका ट्रेटन किया पूरा फुल और आगे दूसरा हमारा चापू और ये भी घिनवने टाइब का कीड़ा था ये भी रिमू हो चुका है बहुत ही ओसम लुक तरीके से आगे हमारा कुरॉमा वाला चाकू और देखिए बहुत ही सेफ तरीके से हम लोगों नो काटा इसको पूरे के पूरे कीड़े को और ये हमारा पतल वाला चाकू जो की बहुत ही सिफ तरीके से काटा कुछ कीड़े को एक ही बार में आगे हमारा हैंड वाला चाकू तो हमारा हैंड वाला चाकू बहुत ही सिफ तरीके से ट्रीट में करता है पूरा फुल और आगे है दूसर चाकू हमारा और ये काफी बड़ी है तरीके से ट्राइफ अफ़ोपिया वाले वारस को काट की गिरा चुका है एक ही बार में ऑँ और ये मैंगोडस वाले कुछ कीड़े हैं जो की लग चुके हैं पूरे क्वे पूरे हैंड पे ही आगे हमारी स्प्रे का दवा एक दवाई मार चुके हैं दूसरी जग भी तो देखिए दूसरी जग भी हम लोग बहुत इसे तरीके से इसका दवा मार दिया है अब अब मारा आगे कोटम लूल रुई तो टाइमर चलने देता है टाइमर चलने के बाद देखते हैं फानर जड़ क्या निकलता है हमारा